Welcome to RC Study Point. इस वीडियो में हम देखेंगे चक्र थ्री Attack Submarine, जिसके लिए हाल ही में भारत ने रशिया के साथ तीन बिलियन डॉलर का समझौता किया है। हम जानेंगे चक्र थ्री Attack Submarine के बारे में, दूसरी भारत की सबमरीन्स के बारे में तथा भारत की न्यूक्लियर सबमरीन्स के बारे में। तो आप पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए। इंडिया ने हाल ही में रशिया से तीन बिलियन डॉलर का समझौता किया है, जिसके तहत रशिया भारत को 2025 तक अकुला क्लास सबमरीन देगा, जिसे चक्र थ्री के नाम से जाना जाता है। ये भारतीय नेवी को 10 साल के लिए लीज पे दी जाएगी और ये तीसरी ऐसी सबमरीन होगी जिसको रशिया भारत को लीज पर देगा। अब इंडिया को इसकी ज़रूरत क्यों है? क्योंकि चाइना जो इंडियन ओशन रीजन में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है, तो इंडिया को इसलिए अपनी नेवल पावर को और अधिक मजबूत करने की ज़रूरत है। चाइना के पास अगर देखें तो 60 डीजल इलेक्ट्रिक Attack Submarines है तथा 10 न्यूक्लियर Attack Submarines तथा न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन्स का मिक्सचर है। तो इसलिए इंडिया को भी अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने की ज़रूरत है। इंडियन नेवी ने इससे पहले रसिया से दो ऐसी सबमरीन्स और ली है। पहली रशियन न्यूक्लियर पावर जो सबमरीन थी वो थी आईएनएस चक्र, इसको 1988 में लिया गया था तीन साल के लीज पर। दूसरी थी चक्र सेकंड, इसको 2012 में 10 साल के लीज पर लिया गया था, जिसका लीज पीरियड 2022 में ख़त्म हो रहा है तथा इंडिया इस लीज को आगे बढ़ाने की ओर देख रहा है। अब बेनिफिट्स क्या होंगे इस अगर न्यूक्लियर Attack Submarine के आने से? एक तो नेवी की जो अंडर वाटर डोमेन कैपेबिलिटी है वो बढ़ेगी, साथ ही साथ नेवी की एबिलिटी इंडियन ओशन रीजन में शांति स्थापित करने की बढ़ेगी, तो ये इससे बेनिफिट होंगे। अब ये प्रश्न आपके दिमाग में उठना चाहिए कि न्यूक्लियर सबमरीन्स को ही प्रीफर क्यों किया जाता है दूसरी सबमरीन्स के कंपेयर में। तो एक तो क्या होता है कि जब न्यूक्लियर सबमरीन होती है, इसमें एक स्मॉल मोबाइल न्यूक्लियर रिएक्टर होता है जिसकी सहायता से सबमरीन को एनर्जी मिलती है। तो इसके कारण क्या होता है कि ये न्यूक्लियर सबमरीन पानी के अंदर लंबे समय तक रह पाती है, जिससे कि एक तो इनको बार बार सतह पर आना नहीं पड़ता, क्योंकि जो ट्रेडिशनल सबमरीन होती है उसमें डीजल आदि का यूज होता है, तो डीजल आपको पता है उसको अगर चलना है, उसको अगर एनर्जी देनी है तो ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है रिएक्शन के लिए, तो उसको ऑक्सीजन के लिए कुछ समय बाद सतह पर आना पड़ता है। पर न्यूक्लियर सबमरीन में ऐसी कोई बात नहीं है, तो इससे उसकी ऑपरेशन रेंज भी बढ़ जाती है और उसके साथ ही साथ ही साथ इससे दुश्मनों को न्यूक्लियर सबमरीन को ट्रैक करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। इससे एक फ़ायदा ये भी होता है कि अगर इसमें जैसे न्यूक्लियर अस्त्रों से युक्त मिसाइल्स लगी रहेगी तो कल को अगर दुश्मन कोई देश भारत के लैंड ठिकानों पर जो भी न्यूक्लियर मिसाइल्स है या न्यूक्लियर आर्म्स है उन पर हमला कर देता है, तो भी भारत के पास में कुछ न्यूक्लियर वेपन्स इन सबमरीन्स में सुरक्षित रह पाएंगे।
अब हम कुछ अदर सबमरीन्स के बारे में जान लेते हैं। Akula second nuclear power attack boat, जो इसकी हमने अभी बात की, जो कि 2012 ने रशिया से भारत ने 10 साल के लीज पर ली थी। इसके अलावा भारत के पास 13 कन्वेंशन सबमरीन है। इसके अलावा एक स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है आईएनएस कलवरी, जिसके बारे में हम अभी डिटेल से देखेंगे। इसके अतिरिक्त एक indigenous nuclear powered ballistic missile submarine है आईएनएस अरिहंत, जिसने कि नवंबर 2018 में अपना पहला डेटरेंस पेट्रोल कंप्लीट किया है। अगर अरिहंत क्लास की न्यूक्लियर सबमरीन की बात की जाए तो इसके फुली ऑपरेशनल होने से भारत का न्यूक्लियर ट्रायड पूरा हो गया है। अभी न्यूक्लियर ट्रायड क्या होता है? न्यूक्लियर ट्रायड का मतलब होता है कि three prong military force structure, जैसे कि जिसमें पहला है लैंड लॉक न्यूक्लियर मिसाइल्स। हम लैंड से भी न्यूक्लियर मिसाइल्स को लॉन्च कर सकते हैं, आर्म सबमरीन से भी न्यूक्लियर मिसाइल्स को लॉन्च कर सकते हैं, तथा स्ट्रेटेजिक एयरक्राफ्ट से भी न्यूक्लियर बॉम्ब्स एंड मिसाइल्स को लॉन्च कर सकते हैं। इस तरह से हमारा इंडिया का न्यूक्लियर ट्रायड पूरा हुआ है। जो सेकंड अरिहंत क्लास सबमरीन है उसका नाम है अरिघाट। इसको 2017 में सीक्रेटली लॉन्च किया गया था तथा ये उम्मीद है कि ये 2021 तक नेवल फ्लीट को ज्वाइन कर लेगी। तो इस तरीके से अभी तक अरिहंत क्लास सबमरीन्स में पहली है आईएनएस अरिहंत और दूसरी है अरिघाट। अब हम प्रोजेक्ट 75 की बात कर लेते हैं। प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत छः स्कॉर्पियन सबमरीन्स को फ्रांस के डीसीएनएस के असिस्टेंट तथा टेक्नोलॉजी की सहायता से बनाया जा रहा है तथा यह डील अक्टूबर 2015 में साइन हुई थी। स्कॉर्पियन क्लास जो सबमरीन्स है वो डीजल इलेक्ट्रिक अटैक सबमरीन है तथा इनमें advanced air independent propulsion system है, यानी इनमें प्रोपल्सन के लिए एयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस कारण से जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि ये सबमरीन्स लंबे समय तक पानी के अंदर रह सकती है तथा इससे इनकी ऑपरेशन रेंज ही बढ़ जाती है। ये उम्मीद है कि ये जो सभी छः सबमरीन्स है ये इंडियन शिपयार्ड में बनाई जाएगी। स्कॉर्पियन सबमरीन्स में पहली है आईएनएस कलवरी, इसे Mazagon Dock shipyard ship builders limited Mumbai में बनाया गया है तथा दूसरी है आईएनएस खांडेरी, इसे दिसंबर 2017 में कमीशन किया गया था तथा ये उम्मीद है कि अप्रैल एंड तक इसे नेवी में इंडक्ट कर लिया जाएगा। नेवी को उम्मीद है कि ये जो सभी छः डीजल इलेक्ट्रिक अटैक्स जो सबमरीन्स है इनको 2020 तक नेवी में इंडक्ट कर लिया जाएगा। So thank you.